नमस्कार, आपका स्वागत है मेरे चैनल पर। तो आज हम बात करने वाले हैं latency के बारे में। latency क्या है? अक्सर हम जब वोकल रिकॉर्ड करते हैं, राइट, या फिर हम आ, कोई सिंगर है, कोई सिंगर गा रहा है, तो पता चलता है कि जब वो गा रहा है तो रिस्पॉन्स कुछ समय बाद आ रहा है उसका। जैसे आ, एक डिले टाइप का, डिले तो नहीं कहेंगे, latency and delay totally different है, राइट। सो वो गा रहा है तो जब वो बोल रहा है तो बोलने के कुछ सेकंड बाद उसका फिर से आवाज़ वही चीज़ रिपीटेशन आ रहा है, राइट। तो ये latency प्रॉब्लम होती है और सिंगर प्रॉपर गा नहीं पाता, राइट, इस इश्यू के चलते। तो इस latency प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व करेंगे? मान लीजिए कोई हम वोकल हम रिकॉर्ड करते हैं, राइट, सो let's say, तो इसमें क्या होता है कि जब वोकल रिकॉर्ड करते हैं और ऑलरेडी अगर कुछ अगर ऑलरेडी latency प्रॉब्लम है, अगर हमने और भी कोई इफेक्ट वगैरह डाल दिया, सो मान लीजिए ऑटो ट्यून हम करके यहाँ पे करते हैं, तो ऑटो ट्यून लगाया तो जब सिंगर गाएगा तो और भी इश्यूज आती हैं, यानी सिंगर गा ही नहीं पाता क्योंकि latency प्रॉब्लम होती है। सो उसमें हमें करना क्या होता है, latency किस कारण आती है, क्योंकि हमारा बफर साइज जो होता है उसके साथ हमें उसको जो है कि मैनेज करना होता है। तो बफर साइज को सही करने के लिए हम क्या करेंगे कि डिवाइस मैनेजर में जाएंगे, डिवाइस मैनेजर में जाके डिवाइस सेटअप पे जाएंगे और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि वी एस टी ऑडियो सिस्टम मेरा मेरे पास फोकस राइट और यू एस बी है, आई मीन ऑडियो इंटरफेस है मेरे पास। सो मैंने फोकस राइट पे यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो मैं कंट्रोल पैनल पे जाऊँगा, कंट्रोल पैनल पे जाने के बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आ रहे हैं, करेक्ट। और यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा तो बहुत सारे ऑप्शन देख रहे हैं, ये सारे ऑप्शन आ रहे हैं। सो इसको हमें मैनेज करना होगा। तो हमें क्या करना है, इसमें सिंपल सा है कि जब हम वोकल वगैरह रिकॉर्ड करेंगे तो हम बफर साइज को ज़्यादा नहीं रखेंगे। बफर साइज को हम 256 रखते हैं, 256 पे सही रहता है। आ, आप रिकॉर्ड करके देख लेंगे एक बार, अगर 256 पे अगर नहीं अगर होता है तब जाके 192 वगैरह हम चेंज करके देखेंगे, राइट। तो या फिर कभी-कभी ऐसा होता है अगर मीडी वगैरह भी हम प्ले कर रहे हैं, मीडी इंस्ट्रूमेंट, तो उसमें भी आ, मेरा latency कभी कभी प्रॉब्लम आ जाती है। तो उसमें भी हमें इसको चीज़ है कि कुछ भी हम आपको ध्यान देना है कि वोकल रिकॉर्ड करेंगे या कुछ मीडी प्ले करें तो बफर साइज हम कम रखेंगे, राइट। बफर साइज हम कम रखेंगे ताकि हमें latency की कोई प्रॉब्लम ना आए। यानी ये जो 256 देख रहे हैं आप, 192, अगर हम वन ज़ीरो टू फोर एक हज़ार चौबीस पाँच सौ बारह हायर कर देते हैं तो latency प्रॉब्लम आने लगती है। तो जब हम वोकल रिकॉर्ड करें तो ये इन चीज़ों को हम चूज करें, राइट। इसमें कोई आपके क्वालिटी में कोई फ़र्क नहीं है, ये सिर्फ latency को रोकने के लिए है और इसका कोई काम नहीं है, राइट। और उसके बाद अगर मान लीजिए आप मिक्सिंग एंड मास्टरिंग कर रहे हैं, राइट, मिक्सिंग और मास्टरिंग कर रहे हैं, तो बफर साइज हमेशा हायर रखें, यानी एक हज़ार चौबीस या पाँच सौ बारह जो भी है आप इसको रख सकते हैं। लेकिन जब वोकल रिकॉर्ड वगैरह करें तो आप ध्यान दें कि अगर latency प्रॉब्लम आती है तो आपको इन सारी चीज़ों पे को सही करना होगा, उसके बाद आपका latency प्रॉब्लम नहीं आएगा, राइट। सो uh, ये मेरे एक सब्सक्राइबर का था कि latency कभी कभी आते हैं उनको जब आप सिंगर से गवाते हैं, इसलिए मैंने इसको वीडियो बनाया। uh, ऐसे I hope कि बहुत सारे latency के बारे में वीडियोस होंगे, राइट, फिर भी मैंने बनाया अपने सब्सक्राइबर के लिए। सो, आज के लिए इतना ही। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much for today.